एक हावा तकसर यहाँ सुनी सुनाई जाती है कि भगवान दुस्मन को भी थाना के चहरी और अस्पताल जाने से बचाए अब समझ ही गए होंगे कि ये तो बाबा क्या हमारे परवाबा के समय से ही कहा जा रहा है अभी अभी तो आपके मान की हाने हुई थी वो भी एक दो सव लाग करोड नहीं पूरे एक हजार करोड की क्योंकि बाबा ने सीना ठोक कर टेली वीजन पर वही सब बोला जो आए दिन एक गरीब मध्यम परिवार वाला तब बोलता है जब आप उसके किसी अपने को मार देते हैं जब किसी अपने के मर जाने के बाद भी उसकी इम्रित दें उसके हवाले तब तक करने से इंकार कर देते हैं जब तक कि वो आपके पाँच-सितारा नर्सिंग हों या अस्पताल की पाई-पाई ना चुका दे लेकिन अब बाबा ने कहा वो भी भगवाधारी तो फिर उस संग के हेड मानीटर जो अंकल जान बनकर सब को क्रास कर रहा था उसे तो भीतर तक चुहना ही था खैर मगद ये क्या सुना है कि आपने मान और हानी दोनों की ही शिकायत वापस ले ली उल्टा अपने उपर मुकदवा और ठुकवा लिया एक कहावत अक्सर यह सुनूई सुनाई जाती है कि भरवान दुस्मन को भी थाना कचहरी और अस्पताल जाने से बचाए अब समझ गए होंगे कि यह तो बाबा क्या हमारे परवाबा के समय से ही कहा जा रहा है या यह कहिए कि तब से कहा जा रहा है जबसे इन सब का अस्तित्व समाज में आया या कहें कि थोपा गया चलिए इसे भी खत्म करते हैं और कुछ सवाल पूँचते हैं आपसे अरे नहीं बाबा जी वाले नहीं हमारे सवाल अलग हैं बाबा वाले तो आपके लिए आउट आप सिलेवस रहे होंगे मैं सिलेवस से पूछना चाहता हूँ आपके इस संग ने क्या कभी उन चिकित्सकों की सूची जारी की जिनके बिरुद्ध गभ्मिर्तम अपराद माना अंगों की तसकरी से घ्रिंडित और क्या हो सकता है इसकी सिकायद दर्ज की गई मुकदमे हुए सजा मिली कभी आपने उनके नाम सारजनिक करके बताया कि आप की मान हानी होई है चलिए उन डाक्टर साहिबान की सूची तो जरूर होगी आपके पास जिनके बुरुद्ध आपने कठोर कदम उठाए क्यूंकि वे सब सरकारी बेतन और भत्ते लेने के बावजूद अपने निजी नर्सिंग होम और पांच इतारा हस्पतालों में विसे के सारे सुख चैन आराम रुतवा पैसा स्टेटस को लात मार कर सुदूर ग्रामीड छेत्रों में सिर्फ इसलिए जाना पसंद किया क्यूंकि असल में इस पेसे को अपनाते हुए खाई दिलाई गई कसम सिर्फ इन्हें ही याद रही क्या बात करते हैं ऐसे डाक्टर देश और यद इसी हिसाब से बाबा ने 2000-3000 करोड दे कर आपको पूरी तरह से मानहीन कर दिया तो तभी तो कहते हैं डाक्टर बाबू जिनके दस्त लगे होना उन्हें संख वा जाने से परहेज करना चाहिए फिर आपकी आक्सीजन तो पहले से ही बेंटिलेटर पर है